आज की रेसिपी है Mug cake और ये Mug cake हर्षल की डिमांड पे मैंने बनाया है। हर्षल का कुछ केक टाइप का खाने का मन हो रहा था तो मैंने सोचा घर पे ही क्यों ना बनाऊँ और हर्षल तो खाया ही और इतना tasty बना था कि मैंने भी पूरा फिनिश कर दिया, पूरा एक जो बड़ा सा आप मग देख रहे हो। Hello everyone, welcome back my channel और आज की रेसिपी है Mug cake. सो इसके लिए आपको चाहिए बड़ा या छोटा मीडियम साइज़ का मग। और पता है मैंने इसको सिर्फ आटे से बनाया है, मैंने इसमें मैदा थोड़ा भी यूज़ नहीं किया है। सो आप बिना हेजिटेशन अपने बच्चों को दे सकते हो, आपका बच्चा इंजॉय कर सकता है। और इसमें मैंने लिया है थ्री टेबल स्पून आटा, गेहूं का आटा मैंने इसमें यूज किया है। और और ऐसा कोई ज़रूरी नहीं है कि आप इसको मग में ही बनाओ और किसी आप बोल में भी बना सकते हो, किसी बड़े पॉट में भी बना सकते हो। बस आप रेशियो इस मेज़रमेंट के हिसाब से रखना तो आपका केक वैसे ही बनेगा जैसे इसमें बन रहा है। सो अब मैं ले रही हूँ टू टेबल स्पून खांड। मैंने चीनी नहीं यूज किया है, आप गुड़ भी यूज कर सकते हो और चीनी भी यूज कर सकते हो। सो मैंने यूज किया है खांड। और ये इतना इंस्टेंट बन के रेडी होगा ना, आपको पता ही नहीं चलेगा और ये बन भी जाएगा। और जब मैं बना रही थी तो ऐसा लगा कि मैंने तो अभी तैयारी करना शुरू किया था और ये अभी बन भी गया।
और
अब मैंने इसमें डाला है वन टेबल स्पून कोकोआ पाउडर और ये जो कोकोआ पाउडर है वो है अनस्वीटेंड। सो आप भी अनस्वीटेंड कोकोआ पाउडर ले लेना जिसमें कोई भी स्वीटनेस नहीं हो। और ये जो कोकोआ पाउडर है वो है डार्क कोकोआ पाउडर। और इस रेशियो को मैं आपको एकदम इजी वे में बताती हूँ सो that आपको हमेशा याद रहेगा। थ्री टू वन आटा, चीनी and cocoa powder three two one के रेशियो में है। और इसके बाद मैंने इसमें यूज किया है baking powder and vanilla essence. Baking powder और वनीला एसेंस का जो रेशियो है वो सेम है। Baking powder one table one teaspoon use करना है, टेबल स्पून नहीं यूज करना है। और वनीला एसेंस को भी वन टी स्पून यूज करना है, छोटे वाले जो चम्मच होते हैं एकदम छोटे वाले उससे यूज करना है। सो ये दोनों का रेशियो है वन टी स्पून। मैंने वनीला एसेंस वन टीस्पून तो डाला था, लेकिन मुझे लगा कि वन टीस्पून से थोड़ा सा कम लग रहा है, ऐसे मुझे सेटिस्फेक्शन नहीं मिल रहा था, तो मैंने सोचा कि दो तीन बूंद और डाल देती हूँ, इससे मुझे सेटिस्फेक्शन मिल जाएगा। तो सिर्फ अपने सेटिस्फेक्शन के लिए मैंने दो तीन बूंद एक्स्ट्रा डाल दिया उसमें वनीला एसेंस। और, और ये मेरे साथ हमेशा होता है और जब भी कोई मेज़रमेंट होता है तो। और हर्षल को जब पता चला है कि मैं केक बना रही हूँ तब से वो मेरे आगे पीछे घूम रहा है कि कब तैयार होगा। और अब इसमें मैंने डाला है वन टेबल स्पून ऑयल। मैंने राइस ब्रान ऑयल यूज किया है, आप कोई भी अनफ्लेवर्ड ऑयल यूज कर सकते हो। और सबसे लास्ट में मैं इसमें डालूंगी मिल्क। और मिल्क का जो मेज़रमेंट है वो है four table spoon. Three table spoon मैंने डाला था आटा और फोर टेबल स्पून में डाल रही हूँ मिल्क। और मिल्क ऐसे मैं जब ऐसे पोर करके डाल रही थी तो गिर गया, सो मैंने उसमें से निकाल के ही डालना शुरू कर दिया। और फोर एंड फोर दोनों में मैंने डाला है मिल्क। एंड मिल्क डालने के बाद लास्ट स्टेप आता है इसे मिक्स करने का, और इसे बहुत ही अच्छे से आपको मिक्स करना है। जब मैंने यहाँ पे मिक्स किया ना, लास्ट में मेरा थोड़ा सा नीचे रह गया था, बहुत अच्छे से मिक्स नहीं हो पाया था, बट फिर भी मेरा जो ये केक है बहुत अच्छा बना था। जब मेरा केक बन के रेडी हो गया तब मैंने देखा कि थोड़ा सा नीचे आटा वो लगा हुआ था, बट वो थोड़ा सा ही लगा हुआ था क्योंकि वो चिपक गया था मग में। लेकिन आप जब मिक्स करना इस बात का ज़रूर ध्यान रखना। जब मैंने बना लिया तब मुझे इस बात का ध्यान आया। खूब अच्छे से आपको मिक्स करना है चारों तरफ से, और मिक्स करने के बाद आपको इसे रखना है माइक्रोवेव में। और माइक्रोवेव में कोई प्री हीट करने की ज़रूरत नहीं है, आप सीधा सिंपली माइक्रोवेव में रखो। और माइक्रोवेव में रखने के बाद माइक्रोवेव को माइक्रोवेव मोड में ही ऑन करना है और इसे नियरली हंड्रेड सेकेंड तक बेक करना है। और हंड्रेड सेकेंड बाद आप निकाल के देख लेना। अगर आपको लगे कि अभी अच्छे से बेक नहीं हुआ तो टेन टू फिफ्टीन सेकेंड तक आप और बेक कर सकते हो, इससे ज़्यादा बेक करने की ज़रूरत ज़रूरत होगी नहीं। मेरा जो बेकिंग टाइम था वो था hundred seconds and hundred second में ये परफेक्ट बेक होके रेडी हो गया था।
Three two one one.
It's very nice.
ये क्या हुआ इसको?
I have to check this. See.
मुझे मम्मा show me मम्मा शो मी
Oh wow.
<laughs> पिला दो।
Wait, wait, wait.
Wait पिला दो।
हटो हटो दूसरा देखें।
ओरियो वाली केक है ये।
यस। सो, तो Mug cake रेडी हो चुका है और देखने में बहुत ही टेम्पटिंग लग रहा है। और इसके ऊपर अब मैं डालूँगी melted chocolate and some choco chips, so ताकि और देखने में अच्छा लगे। और हर्षल तो मोर देन एक्साइटेड था। और मैंने चेक किया फोक से, और फोक फोक से जब मैंने चेक किया तो फोक में बिल्कुल भी नहीं चिपका। इसका मतलब कि मेरा जो केक है वो बिल्कुल ही बेक हो चुका था। और इसके ऊपर अब मैं डाल रही हूँ डार्क चॉकलेट का मेल्टेड डार्क चॉकलेट, और फिर इसको गार्निश करूँगी मैं चोको चिप्स से, ताकि जो Mug cake है ऐसा लगे Market से लाया हुआ है। और जो इसका टेस्ट था ना वो Market से भी अच्छा लग रहा था, मुझे तो बहुत ही अच्छा लग रहा था। मैं Market वाला बहुत ज़्यादा नहीं खा पाती, दो से तीन चम्मच जब हर्षल खाता है तो मैं उसी में टेस्ट कर लेती हूँ। और आप इसे घर पे एक बार ज़रूर ट्राई करना, मैं तो रिकमेंड करूँगी आप एटलीस्ट एक बार तो ट्राई करना। अगर आपने एक बार ट्राई कर लिया ना, मैं चैलेंज करती हूँ दोबारा आप इसे ज़रूर बनाओगे। और <laughs> आप मुझे comment करके बताना अगर आपने बनाया तो कि आपको कैसा लगा खाने में। और खाने में मस्त लगेगा। अगर आप चॉकलेट लवर हो, अगर आप केक लवर हो तो आपको खाने में ये बहुत ही अच्छा लगेगा। तो चलो अब इसे टेस्ट करके देखते हैं कि कैसा है।
पहले मैं कहूँगा।
तुम खाओगे?
मेरा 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 है। This is mine. This is mine. Mama, this is mine.
And guys, if you like this recipe, please like, share and subscribe my channel and uh, enjoy this mug cake at your home once.